हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं, बहुत सारी खबरों को कवर करना है। सो पहली खबर है दोस्तों BHEL bhel की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, इस कंपनी से रिलेटेड हम लोग को एक खबर देखने को यहाँ पे मिल रही है। काफ़ी लोगों ने कमेंट सेक्शन में रिक्वेस्ट भी की थी, सर इसके ऊपर एक टॉपिक मतलब ज़रूर वीडियो कवर करना, तो आप देख सकते हो लगभग 11,000 करोड़ का ऑर्डर इनको मिलते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। और ऑर्डर की अगर हम लोग बात करें तो किनके और से ये ऑर्डर हम लोग को जाते हुए देखने को मिल चुका है, तो अदानी पावर, यस अदानी पावर ने लगभग 11,000 करोड़ का ऑर्डर BHEL को यहाँ पे देके रखा हुआ है। सो, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि ये खबर हम लोग को कब देखने को मिल गई, तो दोस्तों ये खबर हम लोगों को मार्केट चल रहा था एंड जस्ट स्टार्ट हो रहा था तभी हम लोग को एक खबर आते हुए देखने को यहाँ पे मिली थी, ठीक है, बट वो रिपोर्ट के जरिए। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जैसे खबर आई उसके बाद आप देख रहे हो एकदम रॉकेट यहाँ पे बना था। तो याद रखना है ड्यूरिंग द मार्केट ही हम लोग को खबर देखने को मिली थी। मार्केट क्लोज हो जाने के बाद तो बस वो ऑफिशियली हम लोग को फॉर्मेलिटी के हिसाब से वो खबर देखने को यहाँ पे मिल गई, ठीक है। तो ये पॉइंट आप लोगों को अच्छी तरीके से पता है यहाँ पे होना चाहिए कि एक्चुअल में खबर कब आई थी करके, वरना आप यहाँ पे फंस सकते हो। सो ग्यारह हज़ार करोड़ का अदानी पावर की ओर से इनको ऑर्डर मिला है। तो याद रखना इस प्रकार के लगातार ऑर्डर अगर चलते रहेंगे तो ये तेज़ी जो हम लोग को देखने को मिल जाती है इन कंपनीज में कई सालों के बाद देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। सो यहाँ पे टिक सकते हैं। अभी इसके पहले भी यहाँ पे आए थे, यहाँ पे भी आए थे, ठीक है। तो प्रॉब्लम क्या हुआ, क्यों नहीं टिक पाए? फ्रॉड हुआ, कोई धोखेबाजी हुई, किसी ने स्कैम किया? बिल्कुल भी नहीं, बिजनेस ही नहीं मिलता था। एंड अगर बिजनेस नहीं मिलेगा तो इस लेवल पे जो तेज़ी है वो जस्टिफाई कैसे हो पाएगी, ठीक है। फिर वैल्यूएशन ओवर वैल्यूएशन लगना स्टार्ट हो जाएगा जो कि सही रहेगा, एंड फिर स्टॉक नीचे आता है। सो अगर आप यहाँ पे टॉप पे चले जाते हो एंड उस वैल्यूएशन को जस्टिफाई करना है, मार्केट को समझाना है कि भाई हम सही लेवल पे है, तो आपको इसी प्रकार से मल्टीपल ऑर्डर्स जीतने पड़ेंगे ताकि आप रेवेन्यू रिकॉग्निशन कर पाओ, रेवेन्यू बढ़ा पाओ, प्रॉफिट बढ़ा पाओ, अर्निंग्स बढ़ा पाओ, पी रेशियो को नीचे ला पाओ, एंड उसके बाद फिर वहाँ पे बेचने वाला कोई बड़ा प्लेयर आपको नहीं देखने को मिलेगा। बट अगर ऑर्डर नहीं जीत पाए तो धीमे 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 करके, जैसे कि इतिहास में हम लोग को गिरावट देखने को मिली थी, ये चीज़ें रिपीट यहाँ पे हो सकती है, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको समझ में यहाँ पे आना चाहिए। पूरा खेल ऑर्डर का, पूरा खेल बिजनेस का होता है, ठीक है। बिजनेस आते रहेगा तो स्टॉक कहीं से कहीं चले जाते हैं, अगर बिजनेस नहीं मिलेगा तो अच्छे अच्छे कंपनियां भी उड़ जाती है। देन अगर हम लोग बात करेंगे Paytm, सो Paytm की बात करेंगे, ड्यूरिंग द मार्केट आप देख सकते हो स्टॉक चल रहा था, चल रहा था एंड सडनली एक फॉल आ गया। उसके बाद चलो निचले स्तर से कुछ रिकवरी आ गई, वरना अगर फॉल देखा गया तो बहुत बड़ा फॉल था, आठ नौ परसेंट के आसपास गिरा था। सो ऐसा क्या हो गया, तो एक पहले खबर भी हम लोग को देखने को मिली थी कि Paytm का शेयर यहाँ पे गिरते हुए देखने को मिला था बिकॉज रेगुलेटरी इश्यूज यहाँ पे क्रिएट हो सकते हैं करके, ठीक है। ऐसी रिपोर्ट आई थी, आप देख सकते हो। एंड बाद में दोस्तों यहाँ पे और हम लोगों को क्लैरिटी आते हुए देखने को मिल गई कि विजय शेखर शर्मा, आप सभी लोगों को पता है Paytm से रिलेटेड इन्हीं का नाम देखने को मिल जाता है। So Vijay Shekhar Sharma board members, इनके ऊपर सेबी यहाँ पे जांच यहाँ पे कर सकते हैं, उनको नोटिस यहाँ पे भेज सकती है ओवर IPO ब्रीचेस, ठीक है। IPO से रिलेटेड कुछ चीज़ें यहाँ पे हो गई थी तो इससे रिलेटेड यहाँ पे उनको नोटिस जा सकते हैं। एंड जैसे खबर आ गई तो 9% तक ये स्टॉक गिरते हुए देखने को मिला था। तो जैसे मैंने आप लोगों को हमेशा एक बात बताई है, देखिए शेयर हर कोई स्टॉक भागता भी है, हर कोई स्टॉक गिरता भी है, बट अगर आप किसी ऐसे स्टॉक में चले जाने का विचार करते हो जहाँ पे बहुत बड़ी स्टिफ गिरावट, नोज डाइव गिरावट हम लोग को देखने को मिली थी, जैसे कि Paytm में भी हुआ था। अगर आप साल भर का डेटा देखोगे, ये देखिए, ठीक है, इसके पीछे का रीज़न आपको पता ही है कि आरबीआई ने Paytm पेमेंट बैंक के ऊपर रेस्ट्रिक्शन डाल दिया, नए बिजनेस वो ले नहीं सकते, एंड बिजनेस के ऊपर ही अगर अटैक हो जाता है, ठीक है, तो आगे कंटिन्यू करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। फिर क्या, देखो बॉटम से तो तेज़ी आ ही जाएगी, not a big deal, ठीक है। अगर आप यहाँ पे चेक भी करोगे छः महीने में तेईस परसेंट की रिटर्न है, ठीक है, बट प्रॉब्लम क्या रहती है, ऐसे कंपनीज के ऊपर हमेशा लटकती हुई तलवारें रहती है, ठीक है। अगर कभी तलवार गिर गई, ठीक है, तो पूरी तरीके से फंस सकते हैं, और ये फंसना ऐसा होता है कि कमबैक ही नहीं हो पाता है, ठीक है। अभी नॉर्मल कंपनीज क्या होती है, अरे ठीक है गिर गई, बट वहाँ पे कमबैक की गुंजाइश होती है, ठीक है। बट जहाँ पे इस प्रकार की चीज़ें देखने को मिल जाती है, अगर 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 इस प्रकार की चीज़ें अगर हुई तो फिर फंसते ही फंसते जाओगे, लोअर लो लोअर लो काटते ही जाओगे। और आप देख सकते हैं स्टॉक का यही हालत हम लोग को बार बार देखने को मिल रहा था। जैसे यहाँ पे भी गड़बड़ हुई, नीचे गिर गया, तो छोटे मोटे यहाँ पे नीचे से बॉटम से तेजी आती रहती है, बट लॉन्ग रेंज में Paytm को कमबैक करना है तो इनको अपना बिजनेस सुधारना पड़ेगा, एंड बिजनेस सुधारने के लिए कोशिश कर रहे बट काफ़ी समय लगेगा। अब तो ये रेगुलेटरी फ्रेमवर्क में आ चुके हैं, इनके ऊपर काफ़ी जांच देखने को मिल रही है, आरबीआई पीछे पड़ा है, सेबी पीछे पड़ा है, तो इसी में ही मतलब बोलते हैं ना, उनका टाइम यहाँ पे ख़राब यहाँ पे होता रहेगा एंड बिजनेस ग्रो करने का टाइम ही नहीं मिलेगा, छोटा मोटा बिजनेस यहाँ पे होता रहेगा। तो ये दिक्कत देखने को यहाँ पे मिल रही है। रिसेंटली उन्होंने जोमेटो को अपना जो टिकटिंग वाला जो बिजनेस था वो वो भी उन्होंने क्या कर दिया, टिकटिंग एंटरटेनमेंट वाला वो भी बेच दिया, लगभग दो ढाई हज़ार करोड़ के आसपास। सो इस प्रकार की चीज़ें फिर बाद में करनी पड़ती है, ठीक है। आगे बढ़ लेते हैं दोस्तों जेन टेक्नोलॉजीज के बारे में। सो zen tech आज के दिन वापस अपर सर्किट लगते हुए देखने को मिल चुका है, ठीक है भाई। छोटे कंपनीज का यही होता है, जब भागते हैं तो एकदम क्रेजी लेवल पे तेज़ी देखने को मिल जाती है, ठीक है। बिजनेस समझना यहाँ पे होता है, ऑब्वियसली बार बार यहाँ पे अलग अलग चीज़ें करने की कोशिश करें, जैसे कि हज़ार करोड़ की जो फंड रेजिंग करने के लिए गए थे क्यूआईपी, तो आज वो सक्सेसफुली मतलब सारी चीज़ें अचीव होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। एंड जैसे एक क्यूआईपी हमसे रिलेटेड खबर यहाँ पे आ गई तो स्टॉक लगातार भागते हुए देखने को मिले, तो ऑब्वियसली कंपनी आने वाले समय में बहुत बड़ा यहाँ पे और मेगा प्लान यहाँ पे करेगा कि इतना बड़ा फंड रेज किया है तो बिजनेस को एक्सपांड करने से रिलेटेड, तो इसी चीज़ के चलते वो तेज़ी देखने को यहाँ पे मिल रही है। तो फ्यूचर ओरिएंटेड बिजनेस का यही फायदा होता है, बट येस नुकसान भी अपोजिट साइड में होता है कि अगर ये बिजनेसेस नहीं चले तो काफ़ी बुरी तरीके से पिट भी सकते हैं, ठीक है। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है आइडिया फोर्ज। आइडिया फोर्ज भी आप देख सकते हो, वो भी ड्रोन से रिलेटेड ही काम कर रहा है, कोई फ्रॉड धोखेबाजी नहीं है, बट कॉन्ट्रैक्ट नहीं मिल पा रहे। और यहाँ पे जेन टेक्नोलॉजी कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर कॉन्ट्रैक्ट लेते ही चला जा रहा है, ठीक है। सो ये चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाती है। एंड ऑब्वियसली बाकी भी चीज़ें होती है उसमें भी ये काम यहाँ पे करते हैं, बट ये पॉइंट आपको समझ में यहाँ पे आना चाहिए। ऐसा नहीं कि बस आप किसी में आप बस यहाँ पे बोल दोगे कि मैं ड्रोन में काम करता हूँ और वो स्टॉक को पंख लग जाएंगे, तो ऐसा नहीं होता है। आपके नंबर्स, आपके ऑर्डर्स, आप एक लेवल पे जाने के बाद, ठीक है, आप नेक्स्ट स्टेप क्या कर रहे हो, तो भाई उन्होंने क्या कर दिया, अपने बिजनेस को एक्सपांड करने के लिए फंड रेजिंग की, ठीक है। इस प्रकार के स्टेप बताते हैं कि कंपनी और यहाँ पे आगे बढ़ पाती है भी या नहीं। Then अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो angel one, so angel one की बात करेंगे। जब से यहाँ पे मोतीलाल ओसवाल की हम लोग को रिपोर्ट देखने को मिली थी, ठीक है, उन्होंने रिपोर्ट कब निकाली थी, ये बताया जा रहा था कि सेबी प्रपोजल लेकर आया है कि एफ एन ओ के ऊपर कोई ना कोई रेस्ट्रिक्शन आ सकता है करके कंसल्टेशन पेपर लेकर आया था। स्टिल उन्होंने अपना टारगेट मेंटेन रखा था, क्योंकि उन्होंने ये बताया कि आने वाले समय में Angel One अगर देखा गया तो इनके बिजनेस के ऊपर इंपैक्ट तो पड़ेगा, इसमें कोई दोहराने वाली बात ही नहीं, सिर्फ Angel One नहीं, अगर ऐसा हुआ तो बाकी प्लेयर्स के ऊपर भी वो इंपैक्ट ज़रूर पड़ेगा, which is a external issue. But उस चीज़ को, उस गैप को फिल करने के लिए अभी ये क्या कर रहे हैं, जो बाकी के बिजनेसेस है उसमें वो एंटर कर रहे हैं। वेल्थ मैनेजमेंट की अगर हम लोग बात करें, एएमसी की अगर हम लोग बात करें, इंश्योरेंस की बात करें, ठीक है, तो उसमें वो हम लोग को एंटर करते हुए देखने को मिल चुका है। एंड वहाँ पे वो गैप को फिल करने की कोशिश यहाँ पे कर रहे हैं। एंड इसी रिपोर्टिंग के चलते Angel One में हम लोगों को गिरावट के बाद एक अच्छी रिकवरी देखने को यहाँ पे मिली थी, जो कि आप देख सकते हैं। ऑब्वियसली अभी तक दिल्ली यहाँ पे दूर है, जो पुराना लेवल उनका जो था उसको वापस यहाँ पे लाने के लिए, ठीक है। तो ये शेयर बाजार है भाई, ये इसी प्रकार से चीज़ें प्लस माइनस हम लोग को देखने को मिलती रहती हैं। Then अगर हम लोग बात करें दोस्तों Mazagon Dock शिप बिल्डर्स, इसके ऊपर भी फोकस रहता है। आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज ने जब से रिपोर्ट निकाली है, ठीक है, वैसे तो तीन चार बार निकाल चुके हैं, बट इस वक्त अगर देखा गया तो अभी भी उसका असर हम लोग को धीमे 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 करके देखने को यहाँ पे मिल रहा है, जो कि आप चेक कर सकते हैं। अभी टॉप लेवल से अगर मैं रफली भी कैलकुलेट कर लूँ तो यहाँ पे पच्चीस परसेंट बीस परसेंट ऐसी तो गिरावट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल ही रही है। सो डेफिनेटली हम यहाँ पे कह सकते हैं अगर Mazagon Dock शिप बिल्डर्स को वापस अगर कमबैक करना है तो कोई ना कोई ऑर्डर से रिलेटेड कोई अच्छी खबर यहाँ पे आनी चाहिए, तभी जाके कुछ हो सकता है। आप देख सकते हो पच्चीस परसेंट ये रफली मैंने कैलकुलेट किया है, properly candle stick top bottom लेकर चलोगे तो माइट भी थर्टी परसेंट भी डाउन हो सकता है, बट उनका तो टारगेट भाई सेवेंटी सेवन परसेंट का है, ठीक है, होगा नहीं होगा we don't know, let's see. But जैसे मैंने कहा कि कमबैक होने के लिए ऑर्डर बुक से रिलेटेड कोई तो खबर आनी चाहिए भाई, कि तीन सबमरीन का ऑर्डर मिला करके, एक सबमरीन का ऑर्डर मिला करके, दस हज़ार करोड़ का ऑर्डर मिला करके, तब जाके कमबैक यहाँ पे हो पाएगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें ऐसी होती है भाई, ठीक है, तो ध्यान रखना पड़ेगा। सेम कोचिन शिपयार्ड की बात करें, ये भी गिरते हुए देखने को मिला है। GRSE तो चलिए आज के दिन थोड़ा सा पॉजिटिव देखने को यहाँ पे मिला था। Then अगर हम लोग आगे बढ़ेंगे Ola Electric से रिलेटेड, ठीक है, ये भी स्टॉक की अगर हम लोग बात करें, सेम वही चीज़ फोमो के चलते जो ब्लाइंडली निवेश यहाँ पे कर लेते हैं, फिर बाद में उनको दिक्कतें होती है गिरावट के चलते। सो बस एक ही चीज़ के ऊपर फोकस रखना है यहाँ पे कि इनका बिजनेस कैसा चल रहा है करके, ठीक है। जैसे मैंने बीच में वीडियो भी बनाया था, पूरा वीडियो बनाया है कि डायरेक्टली इसको टाटा मोटर के साथ जो कंपेयर कर रहे हैं वो वाला वीडियो देख सकते हो कि टाटा मोटर के साथ, टाटा मोटर मतलब वो तो फोर व्हीलर है बट ये टू व्हीलर है, बट कंपेरिजन किस कॉन्टेक्स्ट में कि ये भी इलेक्ट्रिक व्हीकल है, ये भी इलेक्ट्रिक व्हीकल है, ये फोर व्हीलर में लीडर है, ये टू व्हीलर में लीडर है। बट टाटा मोटर क्यों इतना ग्रो किया? यस, उसके पास एडवांटेज था, अर्ली मूवर का एडवांटेज, इतना एडवांटेज था कि 85% मार्केट शेयर उन्हीं के पास था। इतना बड़ा एडवांटेज कि आज के दिन में आज के मतलब जो ज़माना जो अभी चल रहा है उसमें अगर आप देखोगे बाकी जो गाड़ी है उनका एक मॉडल है ईवी या फिर दो मॉडल है मैक्स टू मैक्स, चलो तीन भी पकड़ लो, बट टाटा मोटर के पास आठ मॉडल हो चुके हैं भाई और और मॉडल्स यहाँ पे आने वाले हैं, इतना उन्होंने जल्दी स्टार्ट किया था। सो Ola Electric में ये सिनेरियो हम लोग को फिलहाल अभी तक देखने को यहाँ पे नहीं मिला है। ऑलरेडी कंपटीशन वहाँ पे देखने को यहाँ पे मिल रहा है एंड बाकी टीवीएस बजाज ऑलरेडी वहाँ पे उनको अच्छा टक्कर देते हुए देखने को मिल रहा है, उनका मार्केट शेयर धीमे धीमे करके ईट करते हुए देखने को मिल रहा है। सो ऑब्वियसली उस कॉन्टेक्स्ट में Ola Electric की जो जर्नी है वो टाटा मोटर जितनी ईजी नहीं होने वाली है, ठीक है। इंपॉसिबल नहीं कह सकते, आप अच्छा बिजनेस करो भाई, मार्केट आपको वैल्यू करेगा, ठीक है। बट फिलहाल की अगर हम लोग बात करें तो उनको जो सेल्स के आंकड़े भी यहाँ पे आए थे ईवी से रिलेटेड, ये भी पता चला कि टीवीएस एंड बजाज ऑटो ने ज़्यादा ईवी सेल्स कर दिए as compare to the Ola electric, मतलब परसेंटेज ग्रोथ के हिसाब से। तो ये दिक्कतों के चलते ही हम लोग को थोड़ा बहुत करेक्शन बाद में देखने को यहाँ पे मिल चुका है। सो वापस कम बैक करने के लिए इनको अच्छा बिजनेस करना पड़ेगा, सेल्स बढ़ाने पड़ेंगे, कुछ ना कुछ नए ऑफर्स लेके आने पड़ेंगे, तभी जाके वो वापस कम बैक यहाँ पे हो सकता है। बात होगी IREDA की, आज के दिन तो दो ढाई परसेंट यहाँ पे नीचे ही है, ठीक है। ऐसा रोज जो सवाल पूछते हैं सर ये क्यों गिरा करके, तो चलता रहता है दोस्तों, मार्केट है, आप सभी लोगों को पता है, ऐसी कोई डेली कोई खबर यहाँ पे आती नहीं है, ठीक है। नॉर्मली अगर देखा गया अभी इसके ऊपर फोकस रखने के लिए बोर्ड मीटिंग जो इनकी ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त के, यही एक इंपॉर्टेंट टारगेट वाला पॉइंट यहाँ पे रहने वाला है, तो उस हिसाब से आप लोगों ने फोकस यहाँ पे रखना है। Then अगर हम लोग बात करें रशिया यूक्रेन, वैसे तो वॉर कई सालों से आप ये जारी, कई सालों मतलब अभी हो गए, बहुत अच्छा खासा टाइम यहाँ पे हो ही चुका है एंड अभी भी एक दूसरे के ऊपर अटैक करें। बट आज के दिन अगर देखा गया, काफ़ी लोगों ने कमेंट सेक्शन में भी ये पॉइंट यहाँ पे पूछ ही लिया था कि सर यूक्रेन ने एक ड्रोन का अटैक किया है यहाँ पे, बट ये किसके ऊपर? ऑब्वियसली russia के ऊपर, russia की रेसिडेंशियल बिल्डिंग थी उसके ऊपर उन्होंने अटैक किया, बट वो अटैक 9/11 जैसा हम लोग को देखने को मिला है। यस, काफ़ी लोगों ने वो देखा भी होगा, ठीक है। मैं इसके विजुअल्स यहाँ पे चला नहीं पाऊंगा वरना वो यूट्यूब ब्लॉक भी कर देता है वीडियो। एक बार मैंने ऐसा ही यहाँ पे चलाया था तो वो दिक्कतें हम लोग को बाद में देखने को मिल जाती है। अगर आप चेक करोगे उसको इंटरनेट के ऊपर आराम से आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा। सो रेसिडेंशियल बिल्डिंग के ऊपर अटैक किया है 9/11 लाइक, ठीक है। डैमेज तो इतना कोई बड़ा देखने को यहाँ पे नहीं मिल चुका है, ठीक है। तो ये एक पॉइंट आपको पता है यहाँ पे होना चाहिए। एंड इसी को जवाब देते वक्त russia ने भी लॉन्च किया है भाई one of the largest aerial attack हम कह सकते हैं, जो कि, अ, यूक्रेन के जो पावर ग्रिड्स हम लोग को देखने को मिल जाते हैं वहाँ पे भी उन्होंने अटैक फिलहाल तो करके यहाँ पे रखे हुए। तो ऑब्वियसली जो लोग पूछ रहे हैं सर इसका इंपैक्ट Stock Market के ऊपर क्या पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि ये जो अटैक देखने को मिल रहे हैं थोड़े से ब्रूटल अटैक देखने को मिल रहे हैं एंड मिडल ईस्ट में भी डिस्टर्बेंस देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो क्रूड ऑयल आप देख सकते हो नो डाउट तीन परसेंट के आसपास अभी हम लोग को शूट अप होते हुए देखने को मिल चुका है। डब्ल्यू टी आई तो सवा तीन तक यहाँ पे जाते हुए देखने को मिल चुका है। बट स्टिल अगर हम लोग यहाँ पे बट लगाए तो अभी भी सिचुएशन में इतना मतलब कोई पैनिक करने की जरूरत नहीं, मतलब बोलते हैं ना बियर के हाथ में मार्केट देने की जरूरत नहीं है। ऐसा क्यों? क्योंकि अगर आप देखोगे अमेरिकन बाजार 200 पॉइंट प्लस है फिलहाल तो। Then European market की बात करें फुटसी हाफ परसेंट ऊपर, फ्रांस का बाजार भी ऊपर है, डैक्स भी देखा गया तो नीचे था वो भी रिकवर करते हुए ऊपर यहाँ पे आप आ चुका है। इसराइल का मार्केट भी इतना कुछ ज़्यादा यहाँ पे नहीं गिरा, आधा परसेंट यहाँ पे गिरा है। एंड दुनिया भर के बाजार अगर आप देखोगे ठीक ही है। एंड खुद russia का बाजार भी अगर हम लोग चेक करेंगे तो ये चार परसेंट ऊपर ही देखने को मिल रहा है। इनको क्या ही फर्क पड़ता है भाई, क्रूड जैसा इत, इतना बड़ा भंडार इनके पास यहाँ पे पड़ा हुआ है तो इनको वैसे भी दिक्कत होती नहीं है। पूरे दुनिया भर के करेंसी की बैंड बजा के रखी हुई है, बट खुद खुद की करेंसी क्या मजबूत करके रखी हुई है वो आप जरूर जरूर चाहो तो एक बार चेक करके देख सकते हो। तो डरने की बिल्कुल भी जरूरत यहाँ पे अभी तक नहीं है। देन अगर हम लोग आखिरी पॉइंट के ऊपर बात करेंगे tata Elxsi. काफ़ी लोगों ने कमेंट किया सर tata Elxsi में यहाँ पे क्या हुआ है, तेज़ी के पीछे का रीज़न क्या है। काफ़ी दिनों के बाद ग्यारह परसेंट की तेज़ी देखने को मिल चुकी है, बिल्कुल शांत था, देन एकदम मार्केट खत्म क्लोज होने के करीब एकदम ज़बरदस्त तेज़ी पकड़ ली। तो ऐसा क्या हो गया? तो दोस्तों किसी बड़े प्लेयर ने यहाँ पे बड़ा माल खरीदा है। आपको कैसे पता चलता है? वॉल्यूम्स चेक कर लेना। नॉर्मल जो वॉल्यूम्स यहाँ पे रहते हैं ऐसे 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 वॉल्यूम्स थे, ठीक है, आप चेक कर लेना, कोई भी ऐप ओपन कर लो और आज के दिन के वॉल्यूम आपने देखे एकदम से ऐसे शूट हो गए, ठीक है। तो किसी बड़े प्लेयर ने बड़ा माल खरीदा होगा, क्या पता उनको कोई खबर यहाँ पे पता होगी, या हम ऐसा ही यहाँ पे कह सकते करके। कॉन्क्रीट रीजन ऑफिशियली तो अभी तक मार्केट में सामने नहीं है, क्या पता कल आ जाए या फिर अभी आज ही रात को यहाँ पे आ जाए, क्या पता मैं वीडियो बना रहा हूँ उसके बाद भी आ जाए, क्योंकि मार्केट में चीज़ें चलती रहती है। किसी ने तो बहुत बड़ा माल यहाँ पे खरीदा है, एंड जब आप बहुत बड़ा माल खरीद लेते हो, ठीक है, करोड़ों का, तो ऑटोमेटिकली वो चार्ट पैटर्न के ऊपर रिफ्लेक्ट यहाँ पे हो ही जाता है। और मिड साइज की कंपनी है तो और फास्ट तरीके से वो रिफ्लेक्ट होते हुए देखने को मिल जाता है। सो ये तेज़ी के पीछे का रीज़न फिलहाल तो हम कह सकते हैं बड़ा माल यहाँ पे वॉल्यूम के हिसाब से आप देख सकते हैं किसी ने तो खरीदा है। अभी वो उसने क्यों खरीदा है, जिसने भी खरीदा होगा उससे रिलेटेड क्या पता कोई खबर बाद में सामने आती है नहीं, वो एक देखने वाला पार्ट तो यहाँ पे जरूर रहेगा। सो ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।